नमस्कार, Cookveg चैनल में आप लोगों का स्वागत है। नवरात्रे चल रहे हैं तो मैं लेकर आई हूँ व्रत का बहुत ही अच्छा सा पराठा है, साबूदाने का पराठा है ये, साबूदाने और आलू का। और बनाना भी बहुत आसान है, टाइम भी कम लगता है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें, लास्ट तक देखें और कमेंट में ज़रूर लिखें कि कैसा बना है। तो ये साबूदाना है, लगभग दो सौ ग्राम साबूदाना है ये, और मैंने इसको कटोरी से नाप लिया है, ये वाली कटोरी से, ये दो कटोरी है। अब हम इसको लो फ्लेम पर कढ़ाई में मैंने डाल दिया है, इसको चलाते रहेंगे, भूनना है उसको, उसको लगातार चलाते रहेंगे, लो फ्लेम रखेंगे और कम से कम आठ से दस मिनट लगेंगे हमें इसको भूनने में। इसका कलर नहीं चेंज होना चाहिए, इसीलिए हमें फ्लेम को ना लो ही रखना है और चलाते रहना है। तो ये इस मुझे भूनते हुए आठ से दस मिनट हो चुके हैं। मैंने गैस बंद करके ठंडा कर लिया है साबूदाना और इसका एक फ़ाइन पाउडर मैंने पीस लिया है। उसमें दो चम्मच मैंने डाला है कुट्टू का आटा। इससे क्या पराठे अच्छे से बंध जाएंगे। अगर आप नहीं डालना चाहते तो ना डालें। नमक डाल दिया मैंने, टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। चार से पाँच हरी मिर्च है कटी हुई, जिसको अच्छे से मिला लेंगे। और ये एक कटोरी आलू मैंने उबाल के मैश करके रखा है। इसमें पहले एक कटोरी आलू मिला लेते हैं, ज़्यादा आलू इसमें ना डालें, नहीं तो फिर आलू का पराठा ही बन जाएगा ये। तो इसको फिर एक कटोरी आलू और इसमें पड़ जाएगा, क्योंकि अभी अच्छे से मिला नहीं है। तो इसमें दो कटोरी आलू उबला हुआ, मैश किया हुआ, ठंडा किया हुआ मैंने मिला दिया है। इसमें अच्छे से मिल चुका है ये पाउडर। अब थोड़ा थोड़ा पानी का छींटा देंगे, थोड़ा थोड़ा, ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो ये पतला हो जाएगा। थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और इसको मिक्स करते जाएंगे। और पानी डालने के बाद ना ये काफ़ी फूल रहा है साबूदाना ना, आटा काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, साबूदाना फूलता ही है। तो इसमें <coughs> पानी डालते जाएं आप और उसको गूंथते जाएं, बिल्कुल सॉफ्ट आटा बन जाएगा। सॉफ्ट आटा, जैसे रोटी का आटा होता है ना। मैंने इसमें दो चम्मच घी डाल दिया है, उससे आटे में और भी लचीलापन आ जाएगा। और इसको फिर ढक करके रख देंगे लगभग आधा घंटा। और ढकने के बाद मैंने थोड़ा सा और आटे को अच्छे से बना लिया है, चिकना हो गया है। तो देखिए इसको रख करके चकले के ऊपर रख दिया है मैंने। और हल्का सा सूखा आटा लगाएंगे। सूखा आटा लगाने के बाद उसको बेल लेंगे। कितना गोल ये बन रहा है। कुट्टू का ही सूखा आटा आप लगा लें। और ये बन करके तैयार हो चुका है। मैंने तवे पर डाल दिया है। जब ये एक तरफ से सिक जाएगा ना तभी इसको पलटेंगे। ये देखिए इस पर मार्क्स आ चुके हैं, ये एक तरफ से सिक चुका है। एक तरफ से सिकने के बाद ही उसको पलटें, नहीं तो वो टूट जाएगा। इस पर लगा देंगे हम घी या तेल, <coughs> जो भी आप लगाना चाहते हैं आप वो लगा सकते हैं।
तो मैंने घी का इस्तेमाल किया है। और ये देखिए पराठा बन करके तैयार हो चुका है। ज़्यादा देर देर तक ना उसको सेकना नहीं है। मैंने इसी तरीके से दो पराठे बना लिए हैं। ज़्यादा देर तक ना सेके, नहीं तो वो ना उस फिर वो कैड़ा होना शुरू हो जाएगा, सॉफ्ट नहीं रहेगा साबूदाना। तो ये मैंने परोसा है दही के साथ। और साबूदाने का पराठा आप भी बनाएं, खाएं और वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर लिखें। धन्यवाद।